अविनाश, कंसेंसस बाय था ये बड़े ब्रोकरेज हाउसेस का, चाहे वो सीएलएसए हो या फिर दूसरे ब्रोकरेजेस हो। ये बताइए, इतना गिरावट के बाद अब आप टाटा मोटर खरीदेंगे या टाटा मोटर डीवीआर खरीदेंगे या दोनों से दूर रहेंगे?
नहीं, मुझे लग रहा है कि Tata Motors DVR Hemant definitely अच्छा रिस्क रिवॉर्ड है। अगर किसी को लंबा निवेश करना है, मेरे ख्याल से कम से कम 12 से 15 महीने का व्यू अगर हम रखते हैं, क्योंकि चाइना का जो मार्केट है वो अभी भी टाटा मोटर्स के लिए काफी सिग्निफिकेंट है। जैसे मैंने पहले भी कहा कि एक दो क्वार्टर्स हो सकता है कि वॉलेटिलिटी कंपनी के अर्निंग्स में हो, क्योंकि चाइना का मार्केट ओवरनाइट you know सुधरेगा या यहाँ से कोई रिप्लेसमेंट डिमांड कहीं और मार्केट से आएगी, ये कहना मुश्किल है। लेकिन क्लियरली अगर साल साल भर का नजरिया है ट्वेल्व टू फिफ्टीन मंथ्स, तो टाटा मोटर्स के डीवीआर में आ, मेरे ख्याल से रिस्क रिवॉर्ड ज्यादा अच्छा बैठता है। मेरे ख्याल से फ्रंटलाइन के हिसाब से अभी भी टाटा मोटर्स का शेयर अच्छे खासे डिस्काउंट पे चल रहा है और जैसे जैसे इंप्रूवमेंट्स मैक्रोज में आएगी, परफॉर्मेंस आएगी कंपनी की, तो आपको डेफिनेटली डीवीआर में पैसा बनाने का मौका ज्यादा मिलेगा।
चलिए एक्सपायरी।